नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel panditain chachi में। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं करवा चौथ में करवा, छलनी, दीपक और सीक का क्या महत्व है। सबसे पहले दोस्तों हम करवा के बारे में बताएंगे। करवा को गणपति जी का प्रतीक माना जाता है। कहते हैं करवे में लगी टोटी गणेश जी की सूंड मानी जाती है। करवा में जल भरकर पूजा करने और चंद्रमा को अर्घ देने से मंगल कामनाएं पूर्ण होती हैं। अब दोस्तों हम दीपक के बारे में बताएंगे। दीपक करवा चौथ व्रत के दिन स्त्रियां छलनी में दीपक रखकर चांद और फिर पति का चेहरा देखती हैं। शास्त्रों के अनुसार दीपक जलाने से नकारात्मकता दूर होती है और एकाग्रता बढ़ती है। छलनी करवा चौथ व्रत के दिन स्त्रियां छलनी में दीपक रखकर चांद और फिर पति का चेहरा देखती हैं। शास्त्रों के अनुसार दीपक जलाने से नकारात्मकता दूर होती है, एकाग्रता बढ़ती है। से की सीख, कांस की सीख को करवे की टोटी में डाला जाता है। मान्यता है कि यह सीख शक्ति का प्रदर्शन करती है। कथा के अनुसार करवा के पति का पैर मगरमच्छ ने पकड़ लिया था। उस समय उन्होंने अपनी शक्ति से इन्हीं सीकों का इस्तेमाल करके मगर को बांध दिया था और यमराज के पास पहुंच गई थी। उस समय चित्रगुप्त करवा माता के जीवन का लेखा जोखा देख रहे थे। तभी करवा ने सीकों से चित्रगुप्त के पन्नों से पति के प्रसंग को अलग कर दिया और यम से पति के प्राणों की रक्षा की कामना की थी। तो दोस्तों, कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए करवा चौथ का व्रत रखती हैं। इस बार दोस्तों करवा चौथ एक नवंबर को मनाया जाएगा। इस दिन सुहागिन महिलाएं श्री गणेश जी और चंद्रमा के साथ भगवान शिव, माता पार्वती और कार्तिकेय जी की पूजा करती हैं। करवा चौथ दोस्तों, जैसा कि सबको पता है, करवा और चौथ दो शब्दों से मिलकर बना है। करवा यानी मिट्टी का बर्तन और चौथ यानी गणेश जी की प्रिय तिथि चतुर्थी। आपने अक्सर देखा होगा दोस्तों कि पूजा के दौरान छलनी, सीक, करवा और दीपक का इस्तेमाल होता है। दोस्तों, जैसा कि सबको पता है कि दिए की रोशनी का करवा चौथ में विशेष महत्व है। शास्त्रों के अनुसार पृथ्वी पर सूर्य का बदला हुआ रूप अग्नि माना जाता है। माना जाता है कि अग्नि को साक्षी मानकर की गई पूजा सफल होती है। दूसरी ओर से देखें तो प्रकाश को ज्ञान का प्रतीक भी कहा जाता है। ज्ञान प्राप्त होने से मन से अज्ञानता रूपी सभी विकार दूर होते हैं। दीपक नकारात्मक ऊर्जा को दूर भगाता है। छलनी की बात करें तो ज़्यादातर महिलाएं दिन के अंत में पहले छलनी से चंद्रमा देखकर और फिर तुरंत अपने पति को देखकर अपना व्रत खोलती हैं।
करवा चौथ में सुनाई जाने वाली वीरवती की कथा से यह जुड़ा हुआ है। बहन वीरवती को भूखा देख उसके भाइयों ने चांद निकलने से पहले एक पेड़ की आड़ में छलनी में दीप रखकर चांद बनाया था और बहन का व्रत खुलवाया था। इसलिए दोस्तों इस पूजा में छलनी को रखा जाता है। दोस्तों करवा चौथ की पूजा में मिट्टी या तांबे के कलश से चंद्रमा को अर्घ देने की परंपरा है। पुराणों के अनुसार कलश को सुख, समृद्धि और मंगल कामनाओं का प्रतीक माना जाता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार कलश में सभी ग्रह, नक्षत्रों और तीर्थ का निवास होता है। इतना ही नहीं, ये कहा जाता है कि कलश में ब्रह्मा, विष्णु, महेश, सभी नदियां, सागर, सरोवरों एवं तैंतीस कोटि देवता भी विराजते हैं। पूजा की थाली में रोली, चावल, दीपक, फल, फूल, बताशा, सुहाग का सामान, जल से भरा कलश रखा जाता है। करवा के ऊपर मिट्टी के बड़े दीपक में जौ या गेहूं रखे जाते हैं। जौ समृद्ध, शांति, उन्नत और खुशहाली का प्रतीक होता है। तो दोस्तों कैसी लगी ये जानकारी? अगर पसंद आई हो तो हमारे चैनल panditain chachi को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। बोलो अगर वाह मैया की जय हो।